दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो आज होलिका दहन है, लेकिन होलिका दहन किस शुभ मुहूर्त में करेंगे, हमें कौन सी गलती नहीं करनी है और पूजा के नियम के बारे में भी जानेंगे और पूजा विधि में कौन कौन से सामान लगने वाले हैं और हमें किस प्रकार से पूजा करनी होगी माँ होलिका की। आइए इसके बारे में पूरा अपडेट हम जान लेते हैं। दरअसल दोस्तों फागुन पूर्णिमा के दिन होलिका दहन होती है और आज फागुन पूर्णिमा है। अगले दिन होली का पर्व खेला जाएगा यानी आठ मार्च को। उदया तिथि के अनुसार आज सात मार्च को होलिका दहन हो रहा है और अगले दिन यानी आठ मार्च को रंग खेला जाएगा। तो होलिका दहन के समय ना करें आप ऐसी गलती, क्योंकि इस गलती से आप पूरे साल परेशान रहेंगे। होलिका दहन के दिन पैसों का लेन देन बिल्कुल ना करें। होलिका की पूजा और दहन के समय काले रंग के वस्त्र वगैरह ना पहने। और आप इसमें देख सकते हैं कि होलिका दहन के लिए केवल आज ढाई घंटे का मुहूर्त मिलेगा जब आप होलिका दहन करेंगे, यानी लगभग साढ़े छह बजे से लेकर आठ बज के इक्यावन मिनट तक आपको होलिका दहन करा लेना है, होलिका दहन कर लेना है। हर चौराहों पर, हर जगहों पर, गलियों में हर जगहों पर होलिका जलाई जाती है, तो इस शुभ समय का जरूर आप ध्यान दें। दो घंटे सत्ताईस मिनट कुल समय मिल रहा है। अच्छा, होलिका दहन के समय आप मंत्रों का उच्चारण जरूर करें। होलिका परिक्रमा मंत्र आप जान लीजिए, अनेन अर्चनेन होलिका धिष्ठा त्रिदेवता प्रियांता नमम। इस मंत्र को बोलते हुए होलिका को तीन बार परिक्रमा करते हुए जल अर्पित करना है। वही दोस्तों शत्रु बाधा से मुक्ति चाहते हैं तो इस मंत्र का उच्चारण जरूर करें, ओम ह्रीम ह्रीम क्लीम। अच्छा, होलिका दहन की शुभ मुहूर्त आप जान लीजिए, कुल चार मुहूर्त है। सत्यनारायण पूजा समय जो है वो सुबह ग्यारह बजे से लेकर दोपहर दो बजे तक हो चुका है। वहीं पर चंद्रमा पूजा मुहूर्त जो है वो छह बज के उन्नीस मिनट से शाम को शुरू होगा और होलिका दहन का मुहूर्त जो है छह बज के इकतीस मिनट से आठ बज के अट्ठावन मिनट तक रहेगा। इसी समय होलिका दहन की जाएगी। होलिका दहन की पूजन सामग्री जान लीजिए, सूखी घास, फूल, सूखी लकड़ियां, उपले, एक लोटा या कलश में पानी, माला, गुलाल, रंग, हल्दी, अक्षत, इन सभी चीजों की जरूरत पड़ेगी। होलिका दहन की चौघड़िया मुहूर्त भी आप इसमें देख सकते हैं। इस मुहूर्त में भी होलिका दहन होता है। तो holashtak आज समाप्त हो जाएगा, यानी आज जो है होलिका दहन के आठ दिन कुल समाप्त हो जाएंगे। आठ दिन बाद यह समाप्त होने वाला है। तो holashtak के दौरान शुभ मांगलिक कार्य वर्जित होते हैं, यानी सात मार्च को यह समाप्त हो जाएगा। वैसे आपके यहाँ पे होलिका दहन क्या आज है या फिर छह तारीख को आपने मना लिया है, आठ तारीख को होली होगा। होलिका दहन के शुभ मुहूर्त के बारे में अगर और भी कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके बताइएगा, आपको सुझाव दिया जाएगा। मिलते हैं नए अपडेट में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।